देवरोड में ट्रेक्टर ट्रोली में पीछे से टकराई कार एयर वैक खुलने से बचे कार सवार दुरगटना के बाद मोके से फरार हुए कार में सवार तीन युवक भागते वक्त एक युवक के वैक से गिरे दो चाकू पुलिस ने किये जब्त जी हाँ खुल गया है आपके अपने चिड़ावा सहर में ग्रोसरी फोर यू सूपर मार्केट फ्री होम दिलिवरी के साथ एक हिछत के नीचे जरुतमान सामान उपलब्द विशेस ओफर और विशेस चूट के साथ आप देखiß रहे हैंalo शेगरी टामस फंकल्स कैमरामन दीपक के साथ दोस्तो फ़र्स्ट च्रोली के में ग्रोसरी फास्ट स्पीड में ठी तो पीशे से इसने एक्स त्डीक उख़ा है पीशे से इसने गाठीक को ठोका है और इसके बाद इसमें बड़ी बात यह है कि इस गाड़ी के अंदर चालक और चालक के साथ में दो लोग और भी थे वो लोग गाड़ी से निकल कर भागे हैं जब वो निकल कर भाग रहे थे तो गाड़ी के अंदर इनके पास एक थैला था उस तहले में से दो चाकु निकल कर नीचे पड़े है, अब ही पुलिस पर्सासन यहापर पहुंच चूगा था, पुलिस पर्सासन ने बताया है कि वो चाकु, आम्स एक्ट के अनुसार है या नहीं, उसकी जाज़ परताल की जा रही है, हो सकता है कि घछ एलू चाकु हो, या हो सकता है कुछ और भी कोई बात हो इसके अंदर लेकिन इस एक्सिडेंट के बाद में जो चालक और चालक के साथ दो साथी थे वो यहां से फरार हो चुके है चोटे-मोटी-चोटे उनके जरूर आई है और एक्सिडेंट इतना बहानक हुआ है कि गाड़ी के जो एर बैग है वो भी खुल चुके हैं तो इससे अनुमान ये लगाया जा रहा है कि जो चालक और सालक के साथ में दो लोग थे उन्होंने सराप भी रखी थे क्योंकि गाड़ी के बाहर ही सराप की बोतले भी यहां पर पुलिस को मिली है और जो चाकु जो मिले है उसके बारे में पूरी परकार की कोई जन्हानी नहीं हुई है जो ट्रेक्टर ट्रोली थी जो मिट्टी वो खाली करते हैं किसी प्लोट में खाली करके आ रही थे इसके बाद चड़ावा कही थे वो चड़ावा बन जारा समाज के वो ट्रेक्टर है वोनी के वो लोग थे तो ट्रेक्टर ट्रोली जो है उसको तो ले जाया जा चुका है पुलिस भी मोके पर पहुंच चुकी थी कर्यों आडा की आडा की कταकी। झाल झाल